सब्सक्राइब करिए डॉक्टर अनुराधा इनके Anuradha's Advanced Ayurveda चैनल को और बेल आइकॉन दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, मैं वैद्य Anuradha Sardey. सुबह हम जब उठते हैं तब से रात तक हमारी आंखें कंटिन्यू काम करती है, इसलिए उन्हें स्ट्रांग बनाने के लिए हमें क्या करना चाहिए आज हम ये जानेंगे। आयुर्वेदानुसार हमारी आंखें ये पित्त दोष प्रधान है। आँखों में आलोचक पित्त है, इसलिए इस पित्त दोष का शमन करने के लिए आयुर्वेद में रोज सौम्य विरेचन देने के लिए कहा है। आजकल मोबाइल, कंप्यूटर इन पर काम करने से हमारी आँखों पर प्रेशर बहुत बढ़ गया है, इसलिए बहुत लोगों को चश्मा लगता है। कम उम्र में चश्मा लगने लगा है। आंखें लाल होना, चिपचिपी होना, आंखों से पानी आना, ये सभी प्रॉब्लम्स बहुत बढ़ गए हैं। इसलिए एक इम्पॉर्टेंट उपाय आयुर्वेद में बताया है, त्रिफला चूर्ण ये श्रेष्ठ विरेचक द्रव्य है। रोज रात को हमें ये त्रिफला चूर्ण सेवन करना है। त्रिफला मधुसर्पिभ्याम निशि नेत्र बलायसी, मतलब रोज रात को हम त्रिफला चूर्ण, मधु और घी इनका सेवन करेंगे तो उससे हमारी आंखें बलवान बनती है। इसमें मधु मतलब हनी और घी इनका प्रमाण क्या लेना है ये सबसे इम्पोर्टेंट बात है, क्योंकि हनी और घी सम मात्रा में लेना ये विरुद्ध आहार है। इसलिए जो कफ प्रकृति लोग हैं, जिनको हमेशा सर्दी खांसी होती रहती है, जो मोटे लोग हैं, ठंड का सीज़न है जैसे शिशिर ऋतु जनवरी फरवरी महीने या वसंत ऋतु मतलब मार्च और अप्रैल महीने जब कफ दोष का स्वाभाविक प्रकोप होता है, इस वक्त त्रिफला चूर्ण एक टीस्पून, हनी एक टीस्पून और घी आधा टीस्पून ऐसे प्रमाण में लें। और जो पित्त प्रकृति लोग हैं, जिन्हें हमेशा एसिडिटी जैसे प्रॉब्लम्स होते हैं, जो दुबले पतले लोग हैं, ग्रीष्म मतलब समर सीज़न में मतलब मई और जून महीने में, शरद ऋतु मतलब सितंबर और अक्टूबर महीने में जब पित्त दोष का स्वाभाविक प्रकोप हुआ है, इस सब में डायबिटीज़ पेशेंट्स में त्रिफला एक टीस्पून, हनी आधा टीस्पून और घी एक टीस्पून इस प्रमाण में ले। इस वक्त ये प्रिकॉशन लेनी है कि हनी और घी हमेशा एक ही चम्मच से काउंट करें और घी को हमेशा पतला करके काउंट करें। घी गाढ़ा न हो। अगर हम गाढ़ा घी पतला करके यूज़ कर रहे हैं तो घी ठंडा होने के बाद उसको हनी में मिक्स करें। इसे हम रोज़ रात को सेवन करते हैं तो हमारी आंखें सुंदर बलवान बनती है और हमें चश्मा नहीं लगता। हमारी आंखों को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए आप ये उपाय ज़रूर करें। Thank you.